Good evening all of you. EAD online classes में आप सभी लोगों का स्वागत है बेटा। फटाफट आप लोग लाइव आ जाइए, फटाफट आप लोग लाइव आ जाइए। क्लास को जल्दी से सारे आप लोगों के फ्रेंड्स में, ग्रुपों में जितने भी हों, लाइक एंड शेयर कर दीजिए आप लोग फटाफट। उसके बाद हम लोग क्लास को स्टार्ट करते हैं बेटा। चलिए हम लोग जो है क्लास को स्टार्ट करते हैं बिना देरी के। तो हम लोगों का बेटा ये रहा पहला क्वेश्चन। देखिए पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये रहा, इसका आंसर बताइए आप लोग। Silicosis is caused by which of the following. Silicosis जो बीमारी होती है किसके कारण होती है? बोलो भाई, सिलिकोसिस जो बीमारी होती है किसके कारण होती है? तो बेटा सिलिकोसिस जो है ऐसे व्यक्ति जो आपके किसमें काम करते हैं, जो आपके टनल्स वगैरह में काम करते हैं, तो वहां पे जो धूल उड़ती है तो उस धूल के कारण वो जो है क्या होता है, आपके फेफड़ों में जमा हो जाती है। तो इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा, सी नंबर इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है, डस्ट फ्रॉम सीमेंट फैक्ट्रीज में जो डस्ट उड़ती है उसके कारण क्या हो जाती है बेटा, उसके कारण सिलिकोसिस बीमारी आपकी हो जाती है। चलो ठीक है, आगे चलते हैं हम इसी में। The initial setting time of cement as specified in Indian standard. Initial setting time क्या होता है? बोलो भाई, इनिशियल सेटिंग टाइम आपका क्या होता है? तो इनिशियल सेटिंग टाइम आपका क्या होता है बेटा, किसी सीमेंट का सेटिंग टाइम या आपका 30 मिनट या उससे लेस देन होता है। ठीक है, क्या होता है, 30 मिनट। और फाइनल सेटिंग टाइम 600, 600 मिनट, मतलब क्या 10 घंटे या इससे ज्यादा। तो आपका क्या हो जाएगा, 30 मिनट आपका ये इनिशियल सेटिंग टाइम हो जाएगा। ठीक है, इस चीज को आप लोग ध्यान में रखोगे। वेरी गुड बेटा हैदर, वेरी गुड। चलो ये है आपका next question. For low alkali content is usually restricted to X percent by weight where X is. कह रहा है एल्कली कंटेंट अपने वेट का सीमेंट में कितने परसेंट पाया जाता है? बोलो भाई कितने परसेंट, बोलो भाई आंसर बताओ इसका सभी लोग। एल्कली कंटेंट अपने वेट का कितने परसेंट होता है?
क्या बोल रहा है बेटा? बी नहीं बेटा, एल्कली कंटेंट K2O या Na2O, K2O या क्या होता है पोटेशियम ऑक्साइड या सोडियम ऑक्साइड कितना होता है 0.5 टू 1.3% समथिंग। तो ये कितना इसके बीच में क्या आ रहा है 0.6 इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है, 0.6 इसका आंसर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Retard the initial setting time of cement. जब कहता है सीमेंट के आरंभिक जमने के समय सेटिंग टाइम को धीमा करने के लिए कौन सा यौगिक उत्तरदायी है? बोलो भाई। Tri calcium silicate, gypsum, di calcium silicate, tri calcium aluminate, क्या होगा इसका आंसर? बोलो भाई आंसर बोलो आप लोग जल्दी से। तो सीमेंट को जो घटने की दर होती है, सेटिंग टाइम को जमने के समय को क्या करता है, धीमा करता है, वो क्या करता है आपका जिप्सम करता है बेटा। ठीक है, इस चीज को आप लोग ध्यान में रखोगे। चलते हैं नेक्स्ट जो है हम क्वेश्चन की ओर। ये रहा आपका question, which of the following test used to estimate soundness of ordinary Portland cement. कह रहा है साधारण पोर्टलैंड सीमेंट की निर्दोषिता यानी साउंडनेस जांचने के लिए निम्न में से कौन सा परीक्षण किया जाता है? बोलो भाई। Abraham slump, Le Chatelier, floatable test, mortar bar test. बोलो भाई कौन सा किया जाता है? तो आपका इसका आंसर आता है Le Chatelier test. Soundness test करने के लिए ये कौन सा टेस्ट किया जाता है? आपका ली चैटलियर टेस्ट आपका साउंडनेस चेक करने के लिए किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका कह रहा है grain size of soil indicated that D ten की वैल्यू कितनी दी हुई है? डी टेन की वैल्यू दिए है zero point zero zero five. D thirty कितना दिया है? डी थर्टी आपका दिया है zero point zero zero three and D sixty आपका कितना कह रहा है? डी सिक्सटी है zero point zero zero six. The uniformity coefficient कह रहा है निकालना है, तो यूनिफॉर्मिटी कोफिशिएंट क्या होगा? हाँ बेटा साउंडनेस फॉर लाइम के लिए किया जाता है, वेरी गुड। तो C U is equals to D sixty upon D ten ये होता है यूनिफॉर्मिटी कोफिशिएंट। कर दो, डी सिक्सटी कितना है zero point zero zero six upon zero point zero zero five, ये से ये कट गया, देख लो कितना आया वन पॉइंट टू इसका आंसर आ गया, वन पॉइंट टू इसका आंसर आ जाएगा। ठीक है, चलो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। कह रहा है in a soil specimen 70% of soil is particles are passing through, 70% soil जो है किससे पास हो जाता है, 4.7 mm सीव साइज से, and 40% of particles are passing through 75 micron sieve. Uniformity coefficient is 8 and coefficient of curvature is 2। भैया कोफिशिएंट ऑफ कर्वेचर की लिमिट क्या होती है? यह जो है कोफिशिएंट ऑफ कर्वेचर 3 से जो है कम होना चाहिए और 1 से ज्यादा होना चाहिए। इसका मतलब ये 2 दिए हैं, तो इसका मतलब ये लिमिट आपकी ठीक है। और अगर आपकी सॉइल का ये सीयू की वैल्यू कितना दिए है, सीयू आपकी 8 दिए है, इसका मतलब ये 6 से अगर ज्यादा है तो सॉइल आपका कौन सा होगा बेटा, यह आपका वेल ग्रेडेड ग्रेवल हो जाएगा, वेल ग्रेडेड ग्रेवल हो जाएगा। बताओ भाई कोई डाउट है किसी को? बोलो भाई, ये सॉइल क्या हो जाएगा आपका, वेल ग्रेडेड ग्रेवल हो जाएगा। चलो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। कह रहा है sieving is not practicable for grain size smaller than about. बताओ भाई आंसर बताओ इसका। Sieving is not practicable for grain size smaller than, किससे कम नहीं होना चाहिए सीविंग के लिए? गुड इवनिंग बेटा, अभी गुड इवनिंग। बताओ भाई आंसर दो भैया। सीविंग जो है आपकी जो करते हो तो पहली बात तो ध्यान रखो कि सीविंग के लिए जब आप चलनी से छानते हो किसी भी सॉइल को, उसका साइड 0.075 mm से क्या होना चाहिए, बड़ा ही होना चाहिए। अगर ये इससे कम है तो ये क्या हो जाएगा आपका वेट सीविंग की तरह करना पड़ेगा। तो हमारा ये क्या आंसर होगा आपका 0.075 mm होना चाहिए। ठीक है, वेरी गुड बेटा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Particle size distribution curve with steep slope indicates that type of soil is. Steep slope किसको इंडिकेट करता है बोलो भाई, स्टीप स्लोप किसको इंडिकेट करता है? Well graded, gap graded, uniform size soil, none of the above. आठवें का ए, ठीक है बेटा बताओ, आठवें का ए ही तो था, हाँ ए है। चलो बताओ, particle size distribution curve with steep slope कह रहा है तीक्ष्ण ढाल वाला कण परिमाप वितरण वक्र किस प्रकार की मृदा को समुचित करता है? आंसर बताओ भाई आप लोग इसका।
बताओ जल्दी से आंसर। अरे भैया जब कोई तीक्ष्ण ढाल वाला आता है, कह रहा है यूनिफॉर्मिटी, तो कर्व यूनिफॉर्मिटी के लिए जो आपके साइज हैं वह नहीं बेटा, साइज नहीं, यूनिफॉर्म साइज के होना चाहिए। कैसा होना चाहिए? यूनिफॉर्म साइज ऑफ सॉइल होना चाहिए, एक ही साइज के सैंपल होना चाहिए आपको, ठीक है, तभी आपको स्टीप स्लोप इंडिकेट मिलेगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Which of the following is measure particle size range? Particle size की रेंज कौन मेजर करता है? बोलो भाई। Effective size, uniformity coefficient, coefficient of curvature की नन ऑफ the above? बोलो भाई। तो पार्टिकल साइज की रेंज जो है आपका परिमाप कौन मेजर करता है? Effective size, uniformity coefficient, coefficient of curve. आज तो बेटा सिंपल इजी है, इजी क्वेश्चन है, आज नहीं है ज्यादा टफ क्वेश्चन, फिर भी आप लोग आंसर नहीं दे पा रहे हो। कल आप लोग चिल्ला रहे थे कि सर क्वेश्चन हार्ड है, आज हमने इजी रख दिए, तब भी आंसर नहीं दे पा रहे हो भाई, क्या होगा? यूनिफॉर्मिटी कोएफिशिएंट, वेरी गुड बेटा, ठीक। जो आपके पार्टिकल साइज की रेंज मेजर होती है वो कैसे होती है? यूनिफॉर्मिटी कोएफिशिएंट सी यू से, और इसकी वैल्यू होती है D sixty by D ten, D sixty by D ten, इसको आप लोगों को याद रखना है, ठीक है। चलो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। कह रहा है with a same cross sectional area, जिसका क्रॉस सेक्शनल एरिया सेम हो, and immersed in same turbulent flow, और उसको सेम टर्बुलेंट फ्लो में डाल दिया गया है, तो largest total drag will be on, किस पे लगेगा टोटल ड्रैग? बोलो भाई। Circular disc of plate held normal to flow, sphere में, सिलेंडर में कि स्ट्रीमलाइंड बॉडी में? बताओ भाई किस में लगेगा? बोलो भाई। ये जो है आपका किसमें लगेगा? यह आपका circular disc of flow plate held normal to flow. अगर आपकी सर्कुलर डिस्क की प्लेट है किसमें, नॉर्मल पड़ी है, तो उसमें जो है क्या लगेगा आपका टर्बुलेंट फ्लो में फ्रिक्शन ज्यादा लगेगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। कह रहा है stream function for two dimensional flow is given by phi is equals to four x y, choose the wrong conclusion about nature. भैया स्ट्रीम फंक्शन आपका क्या होता है? Del two phi psi upon del कितना होता है? Del x square plus del two psi upon del y square is equals to zero. ये आपका आना चाहिए, ये कंडीशन होती है। अब ये कंडीशन कौन सी फुलफिल होती है बोलो भाई, कि the flow satisfy continuity equation, the flow is rotational flow, the flow is potential flow, the flow is irrigational flow. कौन सा फ्लो आपका होना चाहिए जल्दी बताओ भाई, आपका फ्लो कौन सा फ्लो होना चाहिए?
आंसर बोलो भाई जल्दी से, बोलो। अरे ये इक्वेशन क्या है भाई, del two phi by del x square plus del two phi by del y square is equals to, इस, ये रोटेशनल फ्लो की इक्वेशन होती है। आप लोगों ने नहीं पढ़ा क्या इस kinetic, kinematics of flow, kinematics of flow क्या कहता है, कूची इक्वेशन, कूची इक्वेशन क्या फॉर्मूला यही होता है, मैथ अगर पढ़ी होगी तो, ठीक है। ये क्या होगा, फ्लो आपका रोटेशनल फ्लो होगा, ठीक है, इरिगेशनल फ्लो नहीं होगा बेटा, रोटेशनल फ्लो होगा, रोटेशनल की इक्वेशन होती है। Which of the following is non dimensional number, non dimensional number बताना है। Reynolds number, Froude number, Weber number, Euler number. कौन सा फ्लो आपका नॉन डायमेंशनल फ्लो है? तो भैया आपका ये जो यूलर नंबर होता है, Euler number pressure force upon inertia force, यही आपका क्या है, नॉन डायमेंशनल नंबर होता है, ठीक है। यह आपका जो यूलर नंबर होता है वही आपका नॉन डायमेंशनल नंबर होता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। If the velocity, pressure, density etcetera do not changes at a point with respect to time, the flow is called. बोलो भाई, कह रहा है if the velocity, pressure, density do not change with respect to time. एक कह रहा है इस पाइप में, ये पाइप है, इसमें फ्लो बह रहा है, इसमें फ्लो बह रहा है, और मैंने एक सेक्शन काट दिया वन वन और एक सेक्शन है टू टू, और एक सर्टेन टाइम ले लिया यहां से यहां तक के बीच में, और इस फ्लो से यहां तक आने में एक निश्चित समय में फ्लो की प्रॉपर्टी चेंज नहीं हो रही है, तो वह फ्लो आपका क्या होगा बेटा, यह फ्लो आपका स्टडी फ्लो होगा। रेस्पेक्ट टू टाइम कह रहा है, याद रखो, रेस्पेक्ट टू स्पेस कहता तो आपका यूनिफॉर्म फ्लो होता बेटा, ठीक है। रेस्पेक्ट टू टाइम कह रहा है, रेस्पेक्ट टू टाइम देखो ना, रेस्पेक्ट टू टाइम कह रहा है, तब आपका स्टडी फ्लो आपका होगा। यूनिफॉर्म फ्लो कहता, अगर यूनिफॉर्म फ्लो होता तो रेस्पेक्ट टू स्पेस होता यहाँ पे, ठीक है, इस बात को याद रखो। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Venturi meter is use to measure, venturi meter से आप लोग क्या निकालते हो भाई, बोलो। Velocity of liquid, pressure of flowing liquid, discharge of liquid flowing through pipe, pressure difference of liquid flowing between two points in a pipeline. क्या निकालते हो आप, बोलो भाई। तो यह वेंचुरी मीटर आपका किसी भी पाइप में अगर डिस्चार्ज है निकालना है, क्या आपकी प्रवाह की दर निकालना है पाइप के, तो ये कैसे निकालते हैं आप लोग, वेंचुरी मीटर से निकालते हो। ये आंसर आपका किसके साथ चला जाएगा, सी नंबर के साथ चला जाएगा, ठीक है। चलो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
कह रहा है middle third rule is the stability analysis, retaining wall ensure the condition of number. बताओ भाई, मिडिल थर्ड रूल स्टेबिलिटी के कौन से कंडीशन में आपका यूज होता है? बोलो भाई, बोलो भाई। हाँ, middle third rule is stability. कह रहा है कोई भी दीवार है ये, और यहाँ पे एक जो है ये ऐसे जो है बनाएगी, तो ये इसके कहाँ पे होगा, ये बी बाई थ्री, और मिडिल थर्ड रूल ये कहता है बी बाई थ्री, और ये डिस्टेंस कितनी होती है बी बाई सिक्स पूरी। तो ये यहाँ पे इस दीवार पे क्या जनरेट करती है, ये यहाँ पे इस पॉइंट पे टेंशन जनरेट करती है, ठीक है। तो यहाँ पे जो जनरेट होता है वो क्या होता है, टेंशन जनरेट होता है। वेरी गुड बेटा, ठीक है। चलो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Core is, core is zone in which stress is purely, purely, बताओ भाई कोर के जोन में क्या सा स्ट्रेस होता है? Core is a zone in which stress is purely, core एक क्षेत्र है जिसमें प्रतिबल शुद्ध रूप में होता है। तो भैया कोर में आपका कंप्रेसिव स्ट्रेस होता है। वेरी गुड बेटा, दीपा का पहला आंसर बिल्कुल एग्जैक्ट आया है। चलो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ये देखो कह रहा है vertical wall of circular breaker, vertical bar of circular breaker beaker, sorry beaker, circular beaker is subjected to horizontal pressure due to coal stored in, stored there in the wall, the bunker is designed. कह रहा है वृत्ताकार बंकर जिनके अंदर कोयला भरा हुआ है, बंकर के ऊर्ध्वाधर दीवार पर कोयले के कारण क्षैतिज दाब पड़ता है, बंकर की दीवार का अभिकल्पन निम्न में से क्या होगा? Axial tension, hoop tension and shear force, hoop tension and bending moment. बताओ भाई क्या होगा इसका आंसर, बोलो भाई। तो भैया वर्टिकल के देखो, वर्टिकल वॉल है, मान लिया हमने वर्टिकल वॉल है ये, इसके circular beaker is subjected to, इसमें एक सर्कुलर बीकर है, हॉरिजॉन्टल प्रेशर पड़ रहा है, कोल जिसमें स्टोर्ड है, तो वॉल सब्जेक्टेड टू, तो वॉल में पहली बात तो देखो हुप टेंशन भी लगेगा यहाँ पे, क्योंकि ये कोयले का ये जो प्रेशर है ये लोड लगाएगा इसमें, तो हुप टेंशन भी लगेगा, और इसके कारण दीवार जो जब फोर्स लगेगा तो बेंड भी करेगी। इसका मतलब क्या है, hoop tension and bending moment दोनों लगेगा, ठीक है, ये hoop tension and bending moment. चलो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। The core of hollow circular section of internal and external diameter कितना है, 60 mm and 80 mm respectively, circle of radius in mm, उसका जो है वृत्त की त्रिज्या बतानी है। बोलो भाई कैसे होगा, कह रहा है कोई भी कोर है जिसका सर्कुलर है, ये मान लो ये outer diameter inter internal diameter, तो आउटर डायमीटर कह रहा है 80 एम एम है, 80 एम एम और इंटरनल है 60 एम एम, तो कोर की टोटल रेडियस कितनी होगी? तो ये क्या होगी, R one square plus R two square upon eight R one square, ये इसका होता है। क्या होता है, एट आर वन स्क्वायर। निकाल लो निकल आएगा, निकाल लो निकल आएगा जल्दी से। डी वन कर लो आंसर, डी वन में दिए है ना डायमीटर, जल्दी हो जाएगा। D one square plus D two square plus eight D one square, आसानी से निकल आएगा क्योंकि डी वन दिए है, कन्वर्ट करना पड़ेगा। ठीक, देख लो निकाल के, आपका कोर का डायमीटर आ जाएगा बेटा, कोर का डायमीटर आपका आ जाएगा। कितना आया है, समथिंग पंद्रह, समथिंग कितना आ रहा है, डी का ऑप्शन ही नहीं दिए। अच्छा डी का ऑप्शन देखो कैलकुलेट करके आप लोग बोलो भाई। चलो डी ऑप्शन नहीं दिए, देख लेना इसमें जो भी आए, तो जो भी एक्सटर्न निकाल लोगे ना, चलो जो भी आए निकाल लेना आंसर, डी ऑप्शन इसमें छुप गया है, ले इसका आंसर ही ऑप्शन ही नहीं दिए इस क्वेश्चन में। चलो printing mistake. An artesian aquifer कह रहा है artesian aquifer is the one where क्या होता है, water surface under the ground is at atmospheric pressure, water is under pressure between two impervious strata, water table as serve as upper surface of the zone of saturation. बताओ भाई आर्टिजन एक्विफर किसमें आपका काम करता है, जल्दी बताओ आप लोग, बोलो भाई, बोलो भाई जल्दी से बोलो भाई, क्या बोल रहे हो, बी नंबर। अच्छा भैया इसका आंसर क्या होगा, water table serve as upper surface of zone of saturation, और अपर सरफेस की जोन कितनी होती है, सिक्स मीटर या इससे ज्यादा होती है, तो वहां पे आपका आर्टिजन प्रेशर काम करता है एक्विफर पे। ठीक है, ये आपका किसके साथ जाएगा, सी नंबर के साथ जाएगा। चलो, the maximum permissible suction lift for centrifugal in practice, maximum permissible suction किसके साथ लिफ्ट करता है, बोलो भाई आंसर बोलो, इसका आंसर बोलो, इसका आंसर बोलो भाई।
बताओ भाई। मैक्सिमम परमिसिबल सेक्शन, भैया मैक्सिमम परमिसिबल सेक्शन जो आप लगाते हो सेक्शन पाइप में वो कितना होता है? 6 मीटर से ज्यादा ही होता है, वहीं पे आपको लगाते हो, ठीक है, इस चीज को याद रखोगे। चलो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। सिलेंडर और wall fill is suitable and economical. कह रहा है कोई भी सिलेंडर वॉल है, क्या है, कूप पात निम्न में से उपयुक्त है। हाई डिस्चार्ज एंड हाई का drop, high discharge and low drop, low discharge and high drop, low discharge and low drop. क्या होता है बोलो भाई, क्या होगा तीसरे का? तो जो आपका सिलेंडर फेल होता है suitable economical low discharge and high drop होता है। किसमें क्या होगा? Low discharge and high drop के लिए सुटेबल होता है। किसके लिए सुटेबल होता है cylinder? Low discharge and high, low discharge and high head. चलो भाई चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Diameter of tubewell is normally limited. Diameter of tubewell किसके लिमिटेड होता है? 500 एम एम, 500 एम एम, 150 एम एम, 100 एम एम, 250 एम एम। बोलो भाई, diameter of tubewell is limited किसमें होता है? <clears throat> आंसर बताओ भाई इसका। तो डायमीटर ऑफ ट्यूबवेल कितना होता है आपका? 500 एम एम सीमित होता है, ठीक है, नॉर्मली लिमिटेड टू 500 एम एम। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। जवाब नहीं दे रहे हो भाई आप लोग। चलो, कह रहा है stiffness matrix with reference to coordinate 1 2 3। Stiffness matrix बना यह है 1 2 3 कोऑर्डिनेट पे। आपको स्टिफनेस मैट्रिक्स बताना है क्या होगा। स्टिफनेस मैट्रिक्स आपको बताना है इसमें क्या होगा, बताओ भाई। प्रत्येक पॉइंट का पहली बात तो आपको निकालना है, प्रत्येक पॉइंट का आप लोगों को डिफ्लेक्शन निकालना है। तो ये इसकी स्टिफनेस मैट्रिक्स आप लोग जब इसको तोड़ोगे, इसको तोड़ोगे ए बी सी 1 2 3 देखो दिए है, तो 1 में इस, इस 1 के कारण कितनी आएगी डिफ्लेक्शन, इस 2 के कारण कितनी आएगी और 3 के कारण कितनी आएगी। तो 1 एंड जब इसका फिक्स्ड है, इसमें मोमेंट लग रहा है, देखो ये बाहर की ओर रिएक्शन, यह आपकी वर्टिकल रिएक्शन और यह आपका मोमेंट लग रहा है। तो मोमेंट के कारण जो पहली आएगी रिएक्शन वो कितनी होती है, 1 एंड फिक्स्ड, वह आपकी फोर ई आई बाई एल, ठीक है, 1 एंड क्योंकि फिक्स है, ये आपकी four E I by L.
जब इसका डिफ्लेक्शन ये डाउन करेगा, डाउन होगा सेकेंड केस में, तो इसका, इसका डिफ्लेक्शन कितना आ जाएगा? वेरी गुड बेटा, आंसर भी आ गए लोगों के, शिवम ने एग्जैक्ट आंसर बताया है। तो इसको प्रत्येक पॉइंट का आप लोग लोड एंड डिफ्लेक्शन से निकालोगे तो स्टिफनेस मैट्रिक्स इसकी वन ही आएगी आंसर इसका। ठीक, ठीक है, ये, ये इसका आंसर क्या हो जाएगा, वन के साथ चला जाएगा। लोड के लो, प्रत्येक पॉइंट पे आपको डिफ्लेक्शन निकालना है इस लोड के अकॉर्डिंग और उसको मैट्रिक्स फॉर्म में रख देना है, केवल इतना सा काम है बस। चलो, influence line for horizontal thrust in a three hinged parabolic hinge, कह रहा है influence line for horizontal thrust, horizontal thrust के लिए थ्री हिंज्ड पैराबोलिक हिंज में क्या होता है भाई? थ्री हिंज, देखो अब आपको अगर मैं देखो ये थ्री हिंज है, मान लो ये एक हिंज है, ये, ये एक हिंज है ये, तो आपको अगर मैं इसका जो है क्या बनाऊं, इसका अगर मैं इन्फ्लुएंस लाइन, तो ये मुझको ट्रायंगुलर जाएगा ना, तो इसका ये क्या होगा, यह आपको आईएलडी इसकी क्या मिलेगी, आपको ट्रायंगुलर शेप की आईएलडी मिलेगी। ठीक है बेटा, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Influence lines can be drawn, क्या निकालते हैं इन्फ्लुएंस लाइन से, बोलो भाई। स्टैटिकली डिटर्मिनेट स्ट्रक्चर के लिए इन्फ्लुएंस लाइन ड्रा करते हैं, बिल्कुल सही करते हैं साहब। स्टैटिकली इनडिटर्मिनेट के लिए भी करते हैं, बिल्कुल सही करते हैं। स्टैटिकली डिटर्मिनेट ट्रस के लिए भी निकालते हैं, बिल्कुल सही। इसका मतलब किसी भी स्ट्रक्चर के लिए आप लोग क्या निकाल सकते हो बेटा, इन्फ्लुएंस लाइन डायग्राम ड्रा कर सकते हो। चलो भाई चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Influence line diagram for bending moment in a simply supported beam, bending moment के लिए कितना होगा भाई बताएँ, बोलो भाई। बेंडिंग मोमेंट, भैया बेंडिंग मोमेंट अगर कह रहा है डायग्राम, देखो अगर कह रहा है influence line diagram bending moment, अगर सिंपली सपोर्टेड बीम के लिए मैं ले रहा हूं, वन एंड is hinged कर दो, अदर एंड is roller, यहाँ पे कोई रोड लगा दो तो देखो इस लोड के कारण ये कैसे जाएगी आपकी, यहाँ पे तो ये जीरो रहेगी, ऐसे जाएगी ऐसे जाएगी, इसका मतलब ये इस लोड के कारण भी आपकी ट्रायंगल आ जाएगी। किसमें, ये ट्रायंगल आ जाएगी बेटा, लोड है लगा है, ठीक है, ये सिंपली सपोर्टेड बीम पे बेंडिंग मोमेंट। चलो, maximum bending moment due to single moving point load on a simply supported beam occurs, कह रहा है कि maximum bending moments due to singly single point load on a simply supported beam में कहां पे होगा, quarter span, mid span, anywhere, section under the load, कहां पे होगा भाई बोलो, बोलो भाई आंसर बताओ।
अरे भैया मेरे मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट पूछ रहा है, कह रहा है ये सिंपली सपोर्टेड बीम है, ये आपका सिंपली सपोर्टेड बीम है, क्या हो रहा है, चलो ये आपका सिंपली सपोर्टेड बीम है और कह रहा है कोई भी पॉइंट लोड यहाँ पे लगा है, तो ये आपका जैसे ही पॉइंट लोड यहाँ पे लगा है तो जो आप लोग जब आईएलडी ड्रॉ करते हो तो जिस पॉइंट पे पॉइंट लोड लगा है वहीं पे सेक्शन आप लोग मान लेते हो, ये उसका नियम होता है, और वहीं पे लोड उसके लेफ्ट साइड और या राइट साइड सेंटर से बराबर डिस्टेंस पे रख देते हो, तो ये सेक्शन अंडर द लोड आपका क्या हो जाएगा, यह आपका आंसर हो जाएगा। ये क्या हो जाएगा, सेक्शन अंडर द लोड आपका आंसर हो जाएगा। वेरी गुड बेटा, अभी आपका आंसर एग्जैक्ट करेक्ट है। चलो कह रहा है stable structure one of the important properties of flexible and stiffness matrix is that the elements on the main diagonal must be positive of stiffness matrix, must be negative of stiffness matrix, must be flexibility of matrix, must be negative of flexibility. क्या होगा आंसर, बोलो भाई, आंसर बताओ इसका, बोलो भाई। तो स्टेबल स्ट्रक्चर है, one of the important important properties flexibility. देखो बेटा फ्लेक्सिबिलिटी और स्टिफनेस की पहली बात तो फ्लेक्सिबिलिटी जो है, स्टिफनेस हमेशा ऑलवेज पॉजिटिव वैल्यू आती है मैट्रिक्स में, ये बिल्कुल सही है आपका, ठीक। Must be negative stiffness, negative कभी नहीं आती। Must be positive flexibility, flexibility की वैल्यू भी हमेशा आपको पॉजिटिव मिलेगी। इसका मतलब पहला और तीसरा आपका ये सही है, तो पहला और तीसरा कहाँ दिए, फर्स्ट नंबर आपका ये सही है, इनकी वैल्यू निगेटिव कभी भी नहीं आती है, इस चीज को याद रखना आप लोग। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Reference point on which the day's work closed and from where levelling is contained the next day are called. बोलो भाई आंसर बताओ इसका क्या होगा। टेम्परेरी बेंचमार्क, ठीक है, temporary benchmark, arbitrary benchmark, permanent benchmark. Reference point on which a days, किसी दिन में रेफरेंस पॉइंट आपको ड्रा करना है, closed and from where levelling is continued next day. कह रहा है आपने जहां पे आज सर्वे किया, आज शाम हो गई सपोज that, और शाम हो गई तो आज आपने सर्वे वर्क छोड़ दिया, अगले दिन जो आप सर्वे करोगे तो अगले दिन सर्वे किस पॉइंट को मान के करोगे, जो तो वह पॉइंट क्या होता है, वह पॉइंट में एक निशान लगा दिया जाता है, रेंजिंग रॉड आप लोग लगा देते हो, उसको क्या कहते हो, टेम्पोरेरी बेंचमार्क उसको कहते हो। ठीक है, कोई डाउट यहाँ पे? <clears throat> चलो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
Point at which both foresight and back side reading are taken during the course of leveling is called. उस कोर्स ऑफ लेवलिंग को आप लोग क्या कहते हो, बोलो भाई। कोर्स ऑफ ऐसा बिंदु जिसके अग्रलोपन और पश्चलोपन दोनों तलेक्षण के दौरान किए जाते हैं, intermediate point, benchmark point, station की चेंज पॉइंट। भैया मेरे point at which both foresight and back side reading taken during course. भैया ये बताओ, जब आपका कोई ये ऐसा ग्राउंड है तो यहाँ पे आपने ये लगाया इंस्ट्रूमेंट, तो यहाँ से क्या लोगे, फोर साइड बीरिंग, और यहाँ से बैक साइड बीरिंग, ये आपकी बैक साइड और फोर साइड, और जो बीच की बीरिंग हो, रीडिंग होगी वो इंटरमीडिएट साइड। जब तक लोगे तब तक ग्राउंड आपका ये चेंज ना करे एलिवेशन। जैसे ही एलिवेशन चेंज करेगा वहां पे आपको इस, इस इंस्ट्रूमेंट को उठा के यहाँ पे रखना पड़ेगा। इसका मतलब पॉइंट आपका जहां पे चेंज होता है वहीं पे आप लोग वहीं से क्या लेते हो, बैक साइड और फोर साइड की रीडिंग आप लोग लेते हो। चलो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। कह रहा है curved surface which at every point is perpendicular to the direction of gravity at the point is known as level plane, level surface, horizontal surface, vertical surface. बताओ भाई क्या लोगे उसको, क्या कहोगे? Curved surface which at every point, ये देखो ये आपका कोई अर्थ है, इस अर्थ पे, इस अर्थ पे आपको ये जो सरफेस होता है ये आपको क्या कहलाता है, यह आपका क्या कहलाता है, ये आपका लेवल सरफेस कहलाता है, लेवल सरफेस, सरफेस। और ये क्या करोगे, परपेंडिकुलर टू द डायरेक्शन। अब देखो जैसे ही ये जाओगे यहाँ पे, ये इसका डायरेक्शन से परपेंडिकुलर इसका होता जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा आपका, यह आपका लेवल सरफेस होता है। ठीक है, चलो चलते हैं नेक्स्ट सेक्शन की ओर। Tripod settles in the interval that elapsed between taking a backside reading and following foresight reading, then the elevation of turning point will be. Turning point क्या होगा, इंक्रीज करेगा, डिक्रीज करेगा, नॉट चेंज, मे इंक्रीज और डिक्रीज, क्या करेगा बोलो भाई, क्या करेगा? तो भैया जैसे ही ट्राइपॉड को सेटल करोगे किसी भी इंटरवल पे, elapsed between taking a back side reading and following fore side reading, the elevation turning, तो एलिवेशन आपका क्या करेगा, एलिवेशन हमेशा इंक्रीज करेगा। क्या करेगा, इंक्रीज करेगा। ठीक है, ये बेटा ठीक। Fore side and back side reading जब वहां से लोगे, जब आपका एलिवेशन आपका चेंज करके एक हायर डिग्री में आपका जाएगा तो आपको क्या होगा, वहीं से आपकी रीडिंग्स अच्छे से आएगी। कह रहा है reduce level of benchmark 100 metre, back side reading is 1.215 And the fore side reading is 1.870. Reduce level of forward station का निकालना है। बताओ भाई, आपको रिड्यूस लेवल दिए है, बैक साइड दिए है, फोर साइड दिए है, तो आप लोग क्या करो, पहले हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट निकालो। हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट कैसे निकालोगे? हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट आप लोग कैसे निकालोगे? देखो हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट निकालने के लिए रिड्यूस लेवल में क्या दिए है, रिड्यूस लेवल में बैक साइड रीडिंग जोड़ दो आप। Reduce level, reduce level plus back side reading को जैसे ही जोड़ोगे तो आपका ये क्या हो जाएगा, 100 प्लस बैक साइड 1.215 मीटर। यह आपको हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट। इस हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट में फोर साइड रीडिंग घटा दो तो आपको क्या मिल जाएगा, reduce level of the forward station. बोलो भाई कैलकुलेट करके, तो reduce level of, reduce level इसके लिए क्या मिल जाएगा, एक सौ एक दशमलव टू वन फाइव माइनस one point eight seven zero, one point eight seven zero. इसको कैलकुलेट करो, आंसर आ जाएगा आपका समथिंग कितना आ रहा है, 99, कितना आ रहा है, 99.345 मीटर। ठीक है, ये आपका आंसर हो जाएगा। वेरी गुड बेटा। ठीक, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। शेप फैक्टर, शेप फैक्टर क्या होता है बताओ भाई, शेप फैक्टर आपका क्या होता है, शेप फैक्टर क्या होता है? देखो शेप फैक्टर आपका, आपका क्या होता है, पहली बात तो शेप फैक्टर हर मटेरियल का शेप फैक्टर बेटा अलग अलग होता है। शेप फैक्टर की वैल्यू क्या होती है, shape factor, shape factor is equals to ZP by Z, ZP by Z ये होती है। तो जेडपी बाई जेड कहीं दिया नहीं है, जेड बाई जेडपी दिया है, तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, नन ऑफ दी एबव। ठीक है, नन ऑफ दी एबव। चलो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। In the roof of principal rafter most frequently used in section, कह रहा है छत कैंची में मुख्य राफ्टर के लिए अक्सर निम्नलिखित खंड का प्रयोग किया जाता है। Two channel placed back to back, one angle and one channel placed back to back, two angle placed back to back, none of the above. किसका प्रयोग करते हो बोलो भाई? रूफ ट्रस में जो रूफ ट्रस होती है उसमें दो एंगल रखे जाते हैं आपके, रूफ ट्रस में आपके दो एंगल रखे जाते हैं बैक टू बैक। ठीक है, तो मतलब ये जो रूफ ट्रस बनाओगे ऐसे तो दो एंगल ऐसे बैक टू बैक ऐसे लगाए जाते हैं, उसके ऊपर फिर ये छत डाली जाती है। ठीक है, तो two angle back to back ऐसे रखे जाते हैं। ठीक है, ये आपका किसके साथ जाएगा, सी नंबर के साथ चला जाएगा। चलो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। कह रहा है lap splice are not recommended to use for rebar diameter above. बताओ भाई क्या होगा इसका आंसर?
लैप स्प्लाइस क्या होता है? देखो लैप स्प्लाइस क्या होता है, सपोज that यह आपका कोई मेंबर है और यहाँ पे एक कोई मेंबर एक ठो और जोड़ दिया जाए ये लैप करते हुए इसको, ठीक है, ये, और इसको जो है मान लो ये आपका ऐसे आया मेंबर, फिर उसको लैप कराते हुए दूसरा मेंबर इसमें जोड़ दिया गया, फिर इसकी कोई ऐसा स्ट्रक्चर है यहाँ पे एक मेंबर है और इसको लैप कराते हुए तीसरा मेंबर जोड़ दिया गया। तो ये कह रहा है जो लैप की डिस्टेंस है, ये वाली जो लैपिंग डिस्टेंस है हमारी, ये वाली, इसको क्या कहेंगे, लैपिंग डिस्टेंस। ये डिस्टेंस लैप रेबार में कितनी होती है, यह बेटा 36 mm से ज्यादा नहीं होनी चाहिए, 36 mm ये होनी चाहिए आपकी, ठीक है। इसका क्या होगा, 36 mm। चलो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Splice for compression member are designed as, splice जो डिजाइन किया जाता है short column, long column, intermediate column, none of the above, किसके लिए किया जाता है बोलो भाई, किसके लिए किया जाता है? तो स्प्लाइस जो बेटा यूज कंप्रेशन मेंबर में डिजाइन किया जाता है आपका शॉर्ट कॉलम के लिए किया जाता है। किसके लिए किया जाता है? शॉर्ट कॉलम के लिए स्प्लाइस का यूज आप लोग करते हो, ठीक है। कोई डाउट, कोई डाउट की नहीं बोलो भाई। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। कह रहा है simply supported RCC beam having clear span 5 metre दिए। चलो ठीक है मान लिया। Supported width 300 mm has a cross sectional showing in figure. What is the effective span of the beam? Beam का इफेक्टिव स्पैन निकालना है आपको भाई, बताओ जल्दी से। इफेक्टिव स्पैन कैसे निकालोगे बोलो? इफेक्टिव स्पैन क्या होता है? अरे भाई कोई बीम है, ये आपकी कोई बीम है, ये वाली कोई बीम है। अब कह रहा है ये जो है ये, ये कितनी दिए है आपका 200 mm दिए है। देखो ये कितनी दिए है आपकी, ये आपकी 300 कितनी दिए है 200 mm दिए है। चलो ये विड्थ कितनी दिए है 200 mm। और क्या दिए है इसमें, और कुछ नहीं दिए, ये लेंथ दिए है। और कह रहा है इसकी जो इफेक्टिव लेंथ है वो आपकी 5 मीटर है, वो लंबाई कितनी है 5 मीटर इफेक्टिव कवर है। अब इसमें कह रहा है तो एल इफेक्टिव किसके बराबर, ये देखो बेटा यह जो होगा इसके सेंटर पॉइंट से आप लोग यह डिस्टेंस लोगे, इसके सेंटर पॉइंट से ये जो डिस्टेंस होती है यह आपको निकालना है इफेक्टिव लेंथ, यह वाली। तो इसके सेंटर पॉइंट से इसकी डिस्टेंस ये 200 mm दिए है आप लोगों को, तो ये क्या निकालोगे, ये आपकी 100 हो जाएगी, ये 100 हो जाएगी, ठीक है, ये 100, ये 100 और इसमें जोड़ दो 5 6 इसको जोड़ दो सारों को, ये कितना हो जाएगा, पांच हजार, पांच हजार प्लस ये बेटा तीन सौ है, इसलिए क्वेश्चन में ये गड़बड़ है, ये ग्रेडिंग आपकी तीन सौ दिए है, ठीक है, ये तीन सौ है, तो क्या हो जाएगा पांच हजार, पांच हजार plus D one by two, इसका मतलब क्या है, ये एक सौ, ये तीन सौ डिवाइडेड बाई टू, तो ये कितना हो जाएगा तीन सौ डिवाइडेड बाई टू, ये पांच हजार प्लस डेढ़ सौ प्लस डेढ़ सौ, ये कितना हो जाएगा तीन सौ, इसका मतलब तिरपन सौ। आंसर कितना आ जाएगा आपका, ये तिरपन सौ आपका आंसर आ जाएगा। बोलो भाई, ठीक है, कोई डाउट इसकी? चलो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। कह रहा है maximum tensile reinforcement in RCC beam, beam नहीं है बीम है, beam is given by, maximum tensile reinforcement कितना होता है आरसीसी बीम में? बोलो भाई कौन सा आंसर सही होगा, बोलो। मैक्सिमम टेंसाइल रीइंफोर्समेंट, हाँ बेटा दोनों मैंने एक ही बताई है अभी कंडीशन, एक ही बताई है, ज्यादा कंफ्यूजन नहीं कर रहा तुम लोगों को, वरना और आप लोग परेशान हो जाओगे। बोलो भाई इसकी, बोलो भाई मैक्सिमम टेंसाइल रीइंफोर्समेंट कितना होता है? सी नंबर, वेरी गुड बेटा, four percent of gross sectional area, zero point zero four D, ठीक है। चलो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Singly reinforced concrete beam 300 mm width and 750 mm effective depth is provided with 200 mm steel square. If the modular ratio आपका m कितना दिए है 15, depth of the neutral axis में लगानी है। डेप्थ ऑफ द, ये कह रहा है ये बीम है आपका, यह बीम है जिसकी विड्थ कितनी दिए है 300 mm दिए है, 300 mm दिए है, और डेप्थ कितना है इफेक्टिव डेप्थ, इसका मतलब ये कोई रीइंफोर्समेंट होगा, ये, ये आपका 750 mm दिए, यह आपका 750 mm दिए है, m की वैल्यू निकालना है, एरिया आपकी, ठीक है, प्रभावी गहराई में, और एरिया कितना दिए है एएसटी, एएसटी 2000 mm स्क्वायर इसका एरिया दिए है, 2000 mm स्क्वायर इसका एरिया दिए। क्या पूछा है depth of neutral axis, neutral axis की डेप्थ आप लोगों को बताना है, बताओ भाई depth of the neutral axis.
Depth of neutral axis कैसे निकालते हो वर्किंग स्ट्रेस मेथड से? बोलो भाई। तो depth of neutral axis B into X A square divided by two is equals to M A S T D minus D minus X A. इसमें रख दो, सारी वैल्यू आपको दिए हैं और आपको एक्स ए की value depth of neutral axis मिल जाएगी। सारी वैल्यू आपको दिए हैं, इसमें रख दो और निकल आएगी भाई। बोलो भाई, ये आप लोग रख दो, निकल आएगी आपको। ये बताओ भाई कितना आया आंसर? आंसर कितना आया? आंसर इसका आएगा समथिंग 300 एम एम। कितना आ जाएगा? 300 एम एम इसका आंसर आ जाएगा। ठीक है, ये इसका आंसर कितना आ जाएगा? 300 एम एम इसका आंसर आ जाएगा। Very good. Span to effective depth ratio कह रहा है, span to effective depth ratio for a continuous beam with steel girder F E four one five should not be more than इफेंट। बताओ भाई, कंटिन्यूअस बीम के लिए आपको बताना है कितना होता है। सर मैं यूपीपीसीएल का कोर्स लेना था, गलती से दूसरा हो गया है, क्या वो चेंज होगा सर? Please help. बेटा उसमें जो है हेल्पलाइन नंबर है, हेल्पलाइन नंबर में आप कॉल कर लो, जितनी भी आपकी प्रॉब्लम होगी बेसिकली आपको सारी चीजें बता दी जाएँगी, ठीक है ना। हेल्पलाइन नंबर दिए है, वह आप लोग कॉल कर लो उसमें, ठीक है। तो बताओ भाई कंटिन्यूअस बीम के लिए कितना होता है? कंटिन्यूअस बीम के लिए आप पूछ रहा है ना, कंटिन्यूअस बीम के लिए होता है 26, ठीक है, 26 होता है ये कंटिन्यूअस बीम के लिए 26 होता है। चलो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। In a reinforced concrete beam if the amount of in reinforcement increases, ठीक है भैया देखो जैसे ही आपका ये, ये न्यूट्रल एक्सिस है, तो जैसे ही आप यहाँ पे रीइंफोर्समेंट की अमाउंट बढ़ाओगे तो depth of neutral axis remains constant होगी। ये एक्सए की वैल्यू पूछ रहा है कि आपका depth of neutral axis increases, तो आपकी जैसे ही अमाउंट ऑफ रीइंफोर्समेंट यहाँ का बढ़ेगा तो ये न्यूट्रल एक्सिस की डेप्थ भी आपकी बढ़ने लगती है, तो क्या हो जाएगा, depth of neutral axis increases. ठीक, इस चीज को आपको ध्यान में रखना है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। When width B, effective depth D, overall depth D, maximum area of reinforcement in RCC beam shall not exceed. किससे एक्सीड नहीं होता, ज्यादा नहीं होना चाहिए। आंसर बताओ भाई।
बोलो भाई आंसर। अभी बताया है चार percent of gross sectional area, तो क्या हो जाएगा? Zero point zero four percent of BD. Maximum जो रीइंफोर्समेंट कितना होता है? इतना होता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। इन एयर कंडीशनिंग बिल्डिंग, कह रहा है बेटा एयर कंडीशनिंग बिल्डिंग है, a door has to serves both purpose of opening and closing and most suitable type of door. जो एयर कंडीशन बिल्डिंग में डोर आप लगाओगे तो वो क्या है बेटा, बोथ पर्पज होता है ओपन का क्लोज का, तो वह डोर कौन सा होगा? Swinging door, sliding door, rolling shutter door. बताओ भाई कौन सा डोर आप लोग लगाओगे, बोलो जल्दी से। तो इसमें चौथा ऑप्शन नहीं दिया। देखो जब आपका ऐसा डोर आपने देखा हो, नहीं बेटा स्लाइडिंग नहीं होगा, एक होता है डोर, चौथा ऑप्शन इसमें छुप गया है या तो दिख नहीं रहा, एक होता है रिवॉल्विंग डोर, रिवॉल्विंग डोर, ठीक है। एयर कंडीशन बिल्डिंग में लगाए जाते हैं, जो किसमें एक ही तरह का जो है सीधे जो है आप घुसे होगे तो आपको जैसे ही आप जो है एक तरफ से खोलते हो दूसरे तरफ से बंद भी होने लगता है, ठीक है, तो उसको क्या कहते हैं? Revolving door. Door is revolving door. चलो, internal vertical sides of door and window opening provided in wall are known as, जो ओपनिंग प्रोवाइडेड करते हो कैसे करते हो? Verticals, reveals, jambs, none of these. जो ओपनिंग प्रोवाइड करते हो कैसे प्रोवाइड करोगे भाई, बोलो जल्दी से आंसर बताओ। जो ओपनिंग प्रोवाइड होते हैं किसमें? Internal side of door and window में जब खुलती हैं ओपन की ओर तो जो क्या होता है वह आपका जंब कहलाता है। क्या कहलाता है? जंब कहलाता है। Internal vertical sides door and window opening provided in wall are known as, वो आपका क्या कहलाता है? वह आपका जंब कहलाता है, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। In a wooden door stile क्या है? वुडन डोर में स्टाइल क्या कहलाता है? Outside vertical member of the shutter, top most horizontal member of the shutter, middle horizontal member of the shutter कि horizontal projection of the head, ये क्या कहलाता है? बोलो भाई, प्रोजेक्शन ऑफ द हेड ये क्या कहलाता है? बोलो आंसर बताओ भाई। अरे भैया जो आपका वुडन या डोर में आउटसाइड वर्टिकल मेंबर, जैसे ये आपका मतलब ये दरवाजा है, ये चौखट होती है, ये जो मेंबर होते हैं आउटसाइड वर्टिकल मेंबर, ये क्या कहलाते हैं? यह आपके क्या कहलाते हैं? यही आपके स्टाइल कहलाते हैं। ये क्या कहलाते हैं? ये आपके स्टाइल कहलाते हैं, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, from practical consideration and effective working of the ventilation system the desired value of rate of air change per hour, air change per hour की डिजायर्ड वैल्यू कितनी लेते हो? बोलो भाई, बोलो भाई, एयर चेंज पर आवर की वैल्यू कितनी लेते हो? From practical consideration effective working. भैया आपके घर में मान लो वेंटिलेशन है, आपने ऐसी जगह बना दी जहां पे आपका क्या ना तो एयर जा रहा पा रही है, तो जो वेंटिलेशन के लिए आपको प्रॉपर एयर की जरूरत होती है वो कितनी होती है? वो आपकी चेंज पर आवर, मतलब फाइव जो है यूनिट आवर आपका फाइव यूनिट रेट से एयर चेंज होनी चाहिए प्रति घंटा, ठीक है। इसका क्या होगा आंसर? फाइव। चलो next question, which of the following type of door can allow air circulation and privacy even when it is closed? जब आपका क्लोज्ड हो, wire glazed, louvered, part panelled, part glazed की फ्लश? बताओ भाई क्या होगा इसका आंसर, बोलो भाई जल्दी से बताओ आज का। Which of the following type of door can allow air, ऐसा कौन सा दरवाजा है जो एयर को अपने से अंदर से ला देता है, जो privacy even then it's close और प्राइवेसी प्रदान करता है, प्राइवेसी को भी भंग नहीं करता, तो ऐसा दरवाजा आपका क्या कहलाता है? ऐसा दरवाजा आपका लोवर्ड दरवाजा कहलाता है बेटा, ठीक है। चलो वेरी गुड बेटा, आज के क्वेश्चन यहीं तक रहे, मिलते हैं हम लोग आप लोगों के जो है नेक्स्ट जो है सेशन में, ठीक है student. Thank you so much all of you.